Hello guys, welcome to Curious Center. दोस्तों, भारतीय राज व्यवस्था यानी पॉलिटी की यह सेकंड क्लास है। आज इस वीडियो में हम लोग Fundamental Rights यानी मौलिक अधिकार के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। यह वीडियो दोस्तों चार भागों में हम लोग डिवाइड कर रहे हैं। पहले हम लोग यह समझते हैं कि Fundamental Rights होते क्या हैं, यानी मौलिक अधिकार के परिभाषा और उसको अच्छे से समझेंगे। दूसरी बात हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं कि Fundamental Rights कितने प्रकार के हैं, यानी कौन-कौन से राइट्स हमको दिए गए हैं हमारे संविधान के द्वारा। और तीसरी बात हम लोग इम्पोर्टेंट आर्टिकल का डिस्कशन करेंगे कि संविधान में महत्वपूर्ण अनुच्छेद कौन-कौन से हैं जो एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। और लास्ट में हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं कि ये मौलिक अधिकार जो दिए गए हैं क्या यह सभी के लिए हैं, यानी नागरिकों के लिए और विदेश आए हुए लोगों के लिए भी यह मौलिक अधिकार है या नहीं। अगर विदेशियों के लिए मौलिक अधिकार है तो कौन-कौन से आर्टिकल हैं, इन सभी बातों का डिस्कशन होने वाला है। तो दोस्तों, competitive Exam का अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो और यह सीरीज जो पॉलिटी की चल रही है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप सारी वीडियो को देखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में Playlist का लिंक प्रोवाइड किया जा रहा है, वहां से जाकर आप सारे वीडियो को सीरियल वाइज देखते रहिए। और अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल Curious Center को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें। तो आइए हम लोग पहले डिस्कशन करते हैं कि मौलिक अधिकार यानी Fundamental Rights होता क्या है। तो दोस्तों, वे अधिकार जो लोगों के जीवन के लिए अति आवश्यक या मौलिक समझे जाते हैं उन्हें मूल अधिकार कहते हैं। तो आप लोग समझ गए डिफिनेशन इसका। यहाँ पर ये डिफिनेशन हो गया Fundamental Rights का कि जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारे जीवन के लिए, ऐसे अधिकारों को Fundamental Rights कहा जाता है। दोस्तों, यह सरकार के द्वारा हमें जो दिए गए हैं ये तो पॉजिटिव रूप में ही दिए गए हैं, लेकिन ये सरकार को उसके कार्य करने पर थोड़ा बहुत अंकुश लगाते हैं, तो इसलिए इसे नेगेटिव कहा गया है। यानी हमारे लिए तो ये पॉजिटिव है, लेकिन सरकार के लिए यह नेगेटिव है, क्योंकि कभी-कभी सरकार हमारे स्वतंत्रता को मान लीजिए अंकुश लगाती है तो हम आवाज़ उठा सकते हैं कि ये हमारा मौलिक अधिकार है। ये रही डिफिनीशन की बात। अब आइए बात करते हैं कि कौन-कौन से मौलिक अधिकार दिए गए हैं। तो दोस्तों, आपसे क्वेश्चन ये पूछ सकता है कि बताइए संविधान के मूल संविधान में कितने मौलिक अधिकार दिए गए थे। तो दोस्तों, मूल संविधान में पहले सात मौलिक अधिकार थे, लेकिन चौवालीसवें संशोधन द्वारा जो 1978 में संशोधन हुआ दोस्तों, चौवालीसवां संशोधन हुआ, उसके द्वारा एक मूल अधिकार यानी संपत्ति के अधिकार को हटा लिया गया। यहाँ पर देखिए, संपत्ति का अधिकार दिया गया है जिसे समाप्त कर दिया गया। यह 1978 में हुआ था और उन्यासी में लागू हो गया था। उसके बाद हमारे पास छह मूल अधिकार बचते हैं जो इस प्रकार से हैं। आप यहाँ देख सकते हैं, उनका नाम भी है, यह इतने ही बचे हुए हैं और संपत्ति के अधिकार को हटा लिया गया है। तो क्वेश्चन पूछ सकता है कि बताइए मूल संविधान में कितने मूल अधिकार थे, तो आप बताएँगे सात। अगर ये पूछेगा वर्तमान में कितने मूल अधिकार हैं तो आप बताएँगे सिक्स। और ये भी पूछ सकता है कि कौन सा मूल अधिकार हटा लिया गया और कब हटाया गया, तो ये डेट भी इंपॉर्टेंट है और संपत्ति का अधिकार हटाया गया। देखिए तो यहाँ पर अब छह जो मौलिक अधिकार बचते हैं उनको हम लोग देख लेते हैं। तो पहला जो है वो है स्वतंत्रता का अधिकार, उसके बाद दोस्तों समानता का अधिकार है, फिर उसके बाद यहाँ शोषण के विरुद्ध अधिकार है, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है, फिर संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार है, और लास्ट में आता है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो दोस्तों यह छह Fundamental Rights हमको प्रोवाइड किए जा रहे हैं हमारे संविधान के द्वारा। अब आइए इनसे संबंधित महत्वपूर्ण आर्टिकल और इसको विस्तार से समझते हैं। तो दोस्तों हम लोग आर्टिकल देखने वाले हैं। तो ये जो मूल संविधान दोस्तों शुरू होता है, पहले पूछा जा सकता है कि मूल संविधान संविधान के कौन से भाग में है, तो आप बताएँगे मूल संविधान जो है वह भाग तीन में है, यानी संविधान के कुल मिलाकर के पच्चीस भाग हैं जिसमें भाग तीन है वह मूल अधिकार से संबंधित है। मैंने आपको पहले एक फर्स्ट वीडियो में बताया था कि संविधान में पच्चीस भाग हैं इस समय और भाग तीन जो है वह मूल अधिकार से संबंधित है। यह सबसे इंपॉर्टेंट है, यह क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। और आर्टिकल की बात की जाए तो आर्टिकल बारह से लेकर पैंतीस तक यह दोस्तों मूल अधिकार से संबंधित है। अभी हम लोग सभी आर्टिकल को ध्यानपूर्वक देखेंगे। तो आइए सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं समानता का अधिकार। देखिए दोस्तों, जो आर्टिकल बारह है उसमें परिभाषा दिया गया है कि राज्य द्वारा मूल अधिकार दिया जा रहा है, उसके बारे में बताया गया है, जो आपको मैंने बता दिया। और आर्टिकल तेरह यह कहता है कि मूल अधिकारों का संशोधन संसद कर सकती है, यानी संसद हमारे सब मूल अधिकारों को कुछ कम कर सकती है या कुछ नए मूल अधिकार जोड़ भी सकती है। तो ये दोनों तो उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है कि समानता का अधिकार आर्टिकल किस से किस तक है, यानी समानता का अधिकार जो पहला अधिकार है वह आर्टिकल चौदह से लेकर अट्ठारह तक है। यही चौदह से अट्ठारह तक का अनुच्छेद जो है वह समानता का अधिकार से रिलेटेड है। तो यहाँ पर आपको देखिए पहले चौदह अनुच्छेद, अनुच्छेद चौदह जो कहता है वो विधि के समक्ष समता, यानी कानून के समक्ष सभी लोग समान हैं, यानी कानून किसी प्रकार की भेदभाव किसी भी जनता से नहीं करेगी।
इंपॉर्टेंट जो है वो है पंद्रह आर्टिकल। आर्टिकल पंद्रह कहता है कि धर्म, मूल, वंश, जात, लिंग या जन्मस्थान के आधार पर विभेद का प्रतिषेध, यानी इन सभी के आधार पर कोई भी किसी से भेदभाव नहीं कर सकता है। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है आर्टिकल पंद्रह। और उसके बाद आर्टिकल सोलह भी इंपॉर्टेंट है। यह कहता है लोक नियोजन के विषय में अवसर की क्षमता, यानी दोस्तों आप अगर सरकारी नौकरी के लिए कोई भी फॉर्म अप्लाई करेंगे तो सबको समानता का अधिकार दिया जाएगा, यानी कोई भी फॉर्म भर सकता है, उसमें किसी को रोक नहीं है। अनुच्छेद सत्रह कहता है अस्पृश्यता का अंत, यानी अस्पृश्यता मतलब दोस्तों छुआछूत होता है। आर्टिकल सत्रह जो है वह छुआछूत से संबंधित है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। ये भी पूछा जाता है कि छुआछूत पूछे या अस्पृश्यता या अनटचेबिलिटी, तो आप आर्टिकल सत्रह लगाएंगे। और आर्टिकल अट्ठारह कहता है उपाधियों का अंत। तो दोस्तों ये रहा समता का अधिकार। अब स्वतंत्रता का अधिकार देखिए उन्नीस से शुरू होता है बाईस तक, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये याद कर लीजिए आप लोग। इसमें दोस्तों पहला जो है वाक स्वतंत्रता आदि विषयक कुछ अधिकारों का संरक्षण। तो दोस्तों वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके अंदर भी छह अधिकार आते हैं, जैसे कुछ भी बोलने की यानी वाक अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, सभा या संगठन बनाने की स्वतंत्रता, कोई भी पार्टी बनाने की स्वतंत्रता, आप पूरे देश में किसी भी राज्य में कहीं भी घूम सकते हैं उसकी स्वतंत्रता, व्यापार वाणिज्य कर सकते हैं उसकी स्वतंत्रता, इन सभी का वर्णन अगर आप पूछे तो इन सभी का उन्नीस में है। यह एक इम्पोर्टेंट आर्टिकल है। अपराधों के लिए दोष सिद्धि का अधिकार बीस में है। प्राण एवं दैहिक, दोस्तों ये भी इंपॉर्टेंट है, आर्टिकल इक्कीस, इसमें प्राण एवं दैहिक पूछे या ये पूछे निजता का अधिकार, तो दोस्तों इक्कीस आर्टिकल भी बहुत विस्तृत है। इसमें इंपॉर्टेंट ये है कि निजता का अधिकार से भी क्वेश्चन पूछ सकता है, तो आप आर्टिकल 21 पर टिक लगाएंगे। शिक्षा का अधिकार, दोस्तों यह एक संशोधन करके जोड़ा गया था इक्कीस ए, यह नया आर्टिकल है, इक्कीस के अंदर ही जोड़ा गया है। शिक्षा का अधिकार ये भी इम्पोर्टेंट है। बाईस है कुछ दशाओं में गिरफ्तारी का, गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण। गिरफ्तारी यानी 24 घंटे के अंदर अगर आपको मजिस्ट्रेट के सामने नहीं पेश किया जाता है तो आप अगर आपकी गिरफ्तारी हुई तो आप सवाल उठा सकते हैं कि मुझको गिरफ्तारी किए इतना समय हो गया, तो बताइए क्यों गिरफ्तार किया गया मुझे। उसके बाद आता है दोस्तों तीसरा, शोषण के विरुद्ध अधिकार। शोषण के विरुद्ध अधिकार में दो इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं, तेईस और चौबीस, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन अक्सर पूछते हैं। तो तेईस जो है वह है मानव के दुर्व्यापार और बलात् श्रम का प्रतिषेध, यानी मानव की खरीद बिक्री नहीं की जा सकती और बलात्श्रम यानी ज़बरदस्ती किसी से काम बेगारी नहीं कराया जा सकता। और 24 कहता है कि कारखानों आदि में बालकों की नियोजन पर प्रतिषेध, यानी 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों को कहीं काम पर नहीं लगाया जा सकता। उसके बाद बात करते हैं धर्म की स्वतंत्रता। तो दोस्तों इसमें 25 से लेके 28 तक आर्टिकल है, ये उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, बस आप ये याद रखिए कि 25 से लेके 28 तक अगर आर्टिकल दी जाता तो आप समझ लीजिए धर्म की स्वतंत्रता के बारे में है। उसके बाद आता है 29 से 31 जो संस्कृति और शिक्षा से संबंधित। दोस्तों 21 निरस्त हो चुका है, अब दो ही बचा है, 29 और 30। इसमें दोस्तों ये भी इंपॉर्टेंट है, इसमें पूछ सकता है अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण कौन सा आर्टिकल देता है, तो आप 29 पे टिक लगाएंगे। उसके बाद 30 कहता है शिक्षा संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार, यानी जो मदरसा वगैरह बनते हैं वो इसी अधिकार से बनते हैं, यानी मदरसा खोल सकता है कोई, या कोई भी हिंदू अपना अलग संस्थान, हिंदू वेद उद की पढ़ाई वाला संस्थान खोल सकता है, यानी वो अपनी संस्था खोल सकते हैं और उसका प्रशासन अपने अनुसार कर सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों ये सब इम्पोर्टेंट नहीं है, इम्पोर्टेंट जो है दोस्तों वो लास्ट ये है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। ये दोस्तों आर्टिकल 32 जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, ये अलग अधिकार भी है, लास्ट है जो। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपके मूल अधिकारों का हनन हो रहा है तो आप न्यायालय उन अधिकारों से संबंधित बात को उठा सकते हैं, यानी आप न्यायालय से पूछ सकते हैं कि हमारा अधिकार क्यों कटौती किया जा रहा है, तो ये आपको आर्टिकल 32 प्रोवाइड करता है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी ने इस अनुच्छेद को संविधान की आत्मा और हृदय की संज्ञा दी है। दोस्तों कुछ लोग कहते हैं प्रस्तावना को, आप प्रस्तावना को कहते हैं कि यह इसकी संविधान की आत्मा है, और कुछ लोग इसको कहते हैं। अगर बी आर अंबेडकर करके क्वेश्चन आए तो आप, अगर क्वेश्चन में ये पूछता है कि बी आर अंबेडकर ने किसी संविधान की आत्मा और स्वतंत्रता का है, तो आप लगाएंगे अनुच्छेद 32, यानी संवैधानिक उपचारों का अधिकार जो है। अगर नहीं पूछता है, वैसे ही डायरेक्ट पूछ लेता है कि संविधान की आत्मा कौन है, तो आप प्रस्तावना को लगाएंगे। तो दोस्तों ये रहे कुछ इंपॉर्टेंट मूल अधिकार से संबंधित आर्टिकल, और मूल अधिकार क्या हैं, कैसे हैं, वो सभी मैंने आपको बता दिया है। अब आइए हम लोग बात करते हैं कि वे कौन से मूल अधिकार हैं जो विदेशियों के लिए भी मान्य हैं, क्योंकि दोस्तों जो ये मूल अधिकार बनाए जाते हैं वो नागरिकों के लिए विशेषकर बनाए जाते हैं, लेकिन अगर कोई विदेशी हमारे देश में आकर रहता है या घूमने आता है तो उसको भी वो मूल अधिकार प्रदान किए जाते हैं, लेकिन कुछ मूल अधिकार उसको नहीं प्राप्त होते हैं। ये भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो आइए देखते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों अनुच्छेद पंद्रह अनुच्छेद पंद्रह क्या है? धर्म, नस्ल, जात, लिंग या जन्मस्थान के आधार पर भेदभाव का निषेध। यह सिर्फ नागरिकों को प्राप्त है, यानी सिर्फ इंडियन को प्राप्त है। अगर विदेशी कोई आता है, कहता है कि हमारे, मेरे साथ धर्म के आधार पर भेदभाव किया जा रहा है या रंग के आधार पर, तो वो मान्य नहीं होगा। दूसरा दोस्तों हम लोग देख रहे हैं सार्वजनिक रोजगार में अधिकार, यानी जो यहाँ के गवर्नमेंटेड जॉब के लिए जो आवेदन प्राप्त किए जाते हैं वो सिर्फ नागरिकों के लिए है, यानी कोई विदेशी आकर के कहे कि मुझे गवर्नमेंट जॉब चाहिए और मैं भी फॉर्म अप्लाई करूँगा, तो उसके लिए नहीं है। तो यहाँ पर आर्टिकल पंद्रह हो गया और आर्टिकल सोलह हो गया। और उसके बाद दोस्तों आर्टिकल उन्नीस, यानी भाषण एवं अभिव्यक्ति, सभा सम्मेलन, आंदोलन, निवास एवं व्यवसाय जैसे छह विषयों के लिए जो स्वतंत्रता दिया गया है उन्नीस में, वो भी उनको प्राप्त नहीं है। उसके लिए अलग प्रक्रिया होती है, उनको लाइसेंस लेना पड़ता है, तब जाके यहाँ पर व्यापार कर सकते हैं। और दोस्तों आर्टिकल 29 ये भी उनको प्राप्त नहीं है, यानी अल्पसंख्यकों की भाषा, लिपि और संस्कृति का संरक्षण ये भी उनको प्राप्त नहीं है। आर्टिकल 30 जो है वो भी उनको प्राप्त नहीं है, यानी अल्पसंख्यकों को शैक्षणिक संस्थान स्थापित करने और उसे संचालित करने का अधिकार ये भी नहीं प्राप्त है। तो दोस्तों ये रही आज की fundamental Rights की क्लास, जो कि सेकेंड क्लास है। अगर आपने हमारे YouTube channel Curious Center को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पर पॉलिटी की सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक से जहाँ जहाँ से क्वेश्चन competitive Exams में आते हैं सारे करवाए जाएंगे। तो आगे मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, चलते हैं। नमस्कार, जय हिंद।